Hello everyone and welcome back to the channel आप देख रहे है आड रे व्लोक्स तो बहुत ही दा पावफुल सेग्मेंट्स की भाइग में अपाचों के अपाचे आराट 310 और BMW G310R तो आप लोग सुच रहे होंगे एक BMW G310R तो एक निकीड सेग्मेंट की भाइग अपाचे आराट 310 तो एक पेड़ सेग्मेंट की भाइगा जो दोनों के सकता है तो मैं आप लोग को मुझा है इसका इंजन है वो दोनों ही BMW और अपाचे ने कोलाबरेशन में बनाया है दोनों का मिक्स वरक है इंजन के लिए इन दोनों बाइक के लिए इंट इंफरमेटिव होने वाली वीडियो और देखते रहे आरे व्लोग और पसंद आदे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो स्टार्ट करते हैं अपाच राट 310 के इंजन के साथ अपाच राट 310 के इंजन में आपको देखने को मिल जाता है तो आपको इसमें देखने को मिल जाता है तो आप जाके परचेस कर सकते हैं वही अगर इसके पावर की बात किये तो आपको 34 PS की पावर मिल जाती है तो आपको 7500 rpm पे तो यार टॉक फिगर्स पावर फिगर्स में दॉनर में कोई फ़रख नहीं बाइक से सब्सक्राइब को मिल जाता है जो की बहुत अच्छा है सेफटी पॉपस के साब से आचकल बाइटरी भी हो चुगा है और एक पावर दे रहे और ले रहे हो तो आपको डॉल चाहिन लेए जरूर उसमें मिलना चाहिए अगर ट्रांप्मिशन की बाट ट्रांप्मिशन आपको 6-speed का ट्रांप्मिशन जोनी पाइसमें मिल जाता है जो की हाई वेस पर बहुत जादा है इंग जिनको फिल रैप करने के लिए और हाई स्पीड अचीव करने के लिए वार अगर संपें चिंती पात है तो फ्रेंड में आपको इन्वर्टेट्री चेलिस्कोबी फोक बिल ज्याते हैं अपाचे RR 310 में वहिए उसग्ष्ज्टाइए उसमें आपको तरीके उसमें अपने बहुत आपको अचे ज़ेयर तो अभी तक गाड़ गाड़ जाड़ा- तो आपको फ्रेंट में अपाचे और में 110 by 70 section के 17 umla miEND Yisha 150 by 60 heteronate बाल देखने को बजाता है वहीव है यहम अगर BMW GTN-R और के बात की जो आपको Phrenessional 110 while 70 section का 17 थायर देहने को मिल जाता है दिए यहनई को म понадुइं ही प्रूल्म ही नहीं वाली बहुत जिदा अच्छे ग्रिप मिलेंगी अगर आपको रेनी चीजिस में भी चाह रहे है तो आपको दोनाई बैक से बहुच्छी ग्रिप मिलने वाले है तो आपको वील बेस की बात किया है तो आपको वील बेस आरा प्रीटन में देखने को मिल जाता है 1365 mm का और जो अजले को डिया जाए तो अपाचा अर्ट अर्ट ती मंजेगी अगर जाए तो अगर निग्र करता दो तो पाचा 2 तरी तेन आर बन जाएगी मैं जो आपको 810 जाए 5 sugg जाए फो टेका तो यहां आपको difference देखने को मिल जाता है इन दौना बाइक में पहला difference है seat height का जो कि आपको 110 mm भी देहने को मिलती है पाचा राट 310 में महीं जो आपको G310 आपको देहने को मिलती है 785 mm की जो short rider से उनके लिए G310 आप फोड़ी easy रही राइड करने के लिए या मनुवर करने के लिए अपको compare आचा है अपाचा राट 310 में तो जो बात कि जाए इन दौनों के देखा जाए तो आपको फ्रेंट 310 mm के फ्रेंट 240 mm की तो डिस साइज में भी दौनों में कोई फ़रग नहीं है बट जो मेन फ़रग आपको देहने को मिलने वाला है आपको अभी देखने को नहीं मिलता है तो जैसे कि मैंने आपको बुला थे कि मैं एंड में बताऊंगा जी 310 आपको देखने को मुझाती है तो यही था हमारा चोटा से रिव्यू और चोटा सा कंपेने देन नौना बाइक के बार में अधर आपको पसंद आए उसे लाइक करें सब्सक्राब करें हमारे चैनल को और कमेंट करेंगे कैसा लगा आपको वीडियो और देखते रही है आरे व्लॉग